अब बारी हो चुकी है पश्चिम बंगाल के बारे में बात करने की, लेकिन बंगाल के आंकड़े मेरे पास पहुंचे उसके पहले एक क्विक रिकैप करते हैं कि बीते एक घंटे में हमने क्या क्या दिखाया। पांच में से चार राज्यों के आंकड़े आ चुके हैं। असम और पुडुचेरी में बीजेपी सरकार के आने का अनुमान है। केरल में लेफ्ट की सत्ता बरकरार रह सकती है, तो तमिलनाडु में बीजेपी गठबंधन के हाथ से सत्ता फिसल सकती है। अब बारी है बंगाल की। बंगाल के बारे में बात करेंगे। बंगाल को हम एक एक रीजन वाइज आपको समझाएंगे, क्योंकि बंगाल बड़ा स्टेट है, आठ चरणों में मतदान हो रहा है। क्या वहां पर ममता दीदी लगातार तीसरी बार चुनाव जीत पाएंगी? हमने बंगाल को चार रीजन में बांटा है और एक एक करके इस रीजन के बारे में आपको बताते हैं और रीजन वाइज आंकड़े आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। पहली बार बंगाल का चुनाव, पश्चिम बंगाल का चुनाव इतने बड़े पैमाने पर कवर किया जा रहा है, क्योंकि इस बार सीधी टक्कर दिखाई दे रही है ममता बनर्जी के बीच और भारतीय जनता पार्टी के बीच। पीछे ये पश्चिम बंगाल का वो इलाका जिसको आप ग्रेटर कोलकाता रीजन कह सकते हैं, ये वो इलाका है। इसमें ये कॉन्स्टिट्यूंसीज है, लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज, कोलकाता, हावड़ा, उत्तरी चौबीस परगना, दक्षिण चौबीस परगना, कुल 35 विधानसभा सीटें हैं। हम सबसे पहले इन 35 विधानसभा सीटों के बारे में जानकारी आपको दे रहे हैं कि सी वोटर का अनुमान क्या कह रहा है इस, इस रीजन के बारे में। देखते हैं इसके आंकड़े क्या कहते हैं। पश्चिम बंगाल का पहला रीजन एक एक करके आपके सामने आता जा रहा है। शुरुआत करते हैं कोलकाता, हावड़ा, उत्तर चौबीस परगना, दक्षिण चौबीस परगना के इन जिलों से। हावड़ा ब्रिज, हुगली नदी और टीएमसी को 35 में से इस इलाके में 26 में से 30 सीटें, भारतीय जनता पार्टी को 2 में से 6 सीटें, कांग्रेस लेफ्ट जो एक साथ लड़ रही है उनको 2 में से 4 सीटें मिल रहे हैं। दो से चार, दो से चार सीटें और 26 से 30 के साथ टीएमसी सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर ग्रेटर कोलकाता रीजन में उभर कर सामने आ रही है। तमाम खास मेहमान मेरे साथ बने हुए हैं, एक एक रिएक्शन लेते हैं। अभिज्ञान,
बहुत दिलचस्प है क्योंकि अ, अ, जो फाइनल नंबर्स निकलकर इसी ओपिनियन पोल के आएंगे बीजेपी के लिए, वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा देखना, क्योंकि एक एक सीट मैटर करेगी, क्योंकि बीजेपी ने वो पोजीशन ले ली है कि वो अपने को अब विकल्प की स्थिति में ला रही है ममता बनर्जी के सामने। तो थोड़ा सा हम जल्दी से रिवाइंड करें, इतिहास में बहुत जाने की ज़रूरत नहीं है। तो जब न्यू लेफ्ट कहा गया था ममता बनर्जी को, तो बहुत लोगों ने उस समय डिसमिस किया था कि ये संभव नहीं है, और वहां से एक दिन ऐसी स्थिति आई कि उन्होंने सरकार बनाई।
जी।
तो बहुत बहुत दिलचस्प होगा सुमित देखना कि आपके फाइनल आंकड़े क्या कहते हैं इस रीजन में। तो यकीनन बीजेपी को इंपैक्ट करती नहीं नजर आ रही है।
और इस, इस रीजन को अगर एक टेस्ट केस माने दिबांग, तो लगता नहीं कि बीजेपी 200 के पार पहुंचेगी।
जी, पर ये वो रीजन है जिसके बारे में ममता बनर्जी ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा, सुमित, उन्होंने कहा कि हम वहाँ पर मजबूत हैं और इसलिए बीजेपी ने परगनाज में तीन, एक डिस्ट्रिक्ट में तीन हिस्सों में बांट दिया। वो उन्होंने ये भी कहा कि ये बीए का एग्जाम थोड़ी है कि BA part one, part two, part three कर दिया। और उस, इस तरीके से ये उनका गढ़ है, वो अपने गढ़ को बचा रही हैं। और ये जो बहुत कहा जा रहा है कि भाई कलकत्ता के आसपास जो है बीजेपी बहुत अपना रंग दिखाएगी, तो वो भी एक चीज़ यहाँ सामने आ रही है। अगर ये आंकड़े हैं तो जिस तरह के आपके पोल आने वाले हैं वो मेरे ख्याल से इसी तरफ झुकते हुए नजर आ रहे हैं मुझे।
तो सुधांशु जी, शहरी इलाका, कोलकाता के आसपास का इलाका, ग्रेटर कोलकाता जिसको कहते हैं, वहां पर बहुत अच्छा इंपैक्ट नहीं है। इनफैक्ट टीएमसी कहीं कंफर्टेबल पोजीशन में दिखाई दे रही है। सुधांशु त्रिवेदी
देखिए, मैं दो बातें इस विषय में कहना चाहूंगा। पहली बात, जिन जिन राज्यों में जब हमारा कहीं पर कोई अस्तित्व नहीं होता और हम पहली शुरुआत करते हैं, पिछले तीस वर्षों से जब से ये चुनावी सर्वेक्षण आने शुरू हुए, आप देख लीजिए कभी भी हमको जितनी सीटें दी गई उससे हम बहुत ज्यादा आए, क्योंकि कारण क्या होता है, शुरुआत में इतना कोई व्यक्ति आकर सामने बोलता नहीं या जो भी असेसमेंट की बात रहती, और सिर्फ हमारे साथ नहीं होता है, दिल्ली में आम आदमी पार्टी के साथ भी हुआ था, किसी ने असेस किया था पहली बार में अट्ठाईस सीटें आ रही। आप याद करिए, अभिज्ञान जी को याद होगा उन्नीस सौ इक्यानबे में हमारी दो सौ इक्कीस सीटें उत्तर प्रदेश में आई थी, सब बोल रहे थे सत्तर अस्सी नब्बे आ जाएंगी, बहुत हुआ तो सौ टच कर जाएंगे, उसके आगे नहीं। अभी रिसेंटली देखिए उत्तर प्रदेश में दो हज़ार सत्रह में कोई कहता था तीन सौ आएंगी, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी, बहुत कम सर्वे थे जो दो सौ के ऊपर हमको ले जा रहे थे।
जी।
कारण क्या होता है कि कहीं कहीं पर जब स्थापित चीज होती तो खुल के नहीं आते। और एक बात मैं और भी कहूंगा, मतलब इसमें मैं कोई सर्वे के ऊपर नहीं कहता, बंगाल की स्थिति इस समय बड़ी संवेदनशील है, तो वहां पर जब सार्वजनिक रूप से कोई भी अभिव्यक्ति करनी होगी तो कौन व्यक्ति कितनी सार्वजनिक अभिव्यक्ति करने का साहस कर पाएगा, इस थोड़ा विचार को भी विचार करके देखा जाए तो पिक्चर और साफ नजर आएगी।
आपके लिए अभिव्यक्ति नहीं करे तो आप कह रहे हैं सार्वजनिक अभिव्यक्ति में सुधांशु जी प्रॉब्लम है। नहीं नहीं, ये ये नहीं।
नहीं नहीं, केरल में कर सकता है, तमिलनाडु में, असम में, सब जगह कर रहा है।
हाँ, west bengal में लोग चूंकि आपके लिए आपके हक के आंकड़े नहीं आ रहे हैं तो आप कह रहे हैं कि नहीं नहीं वहां लोग चुप है, वहां बोल नहीं पा रहे।
बंगाल की स्थिति अलग है।
नहीं नहीं, ये लॉजिक नहीं।
नहीं नहीं नहीं, मैं तो ये कह रहा हूं ना भाई, अरे भाई आप जो बोल रहे हैं, अरे भाई क्या बात कर रहे हैं मान्यवर, तमिलनाडु केरल एक दिन में हो रहा है या आठ दिन में हो रहा है? काहे आठ दिन में हो रहा है? संवेदनशीलता नहीं तो क्या आठ गुनी संवेदनशीलता हुई कि नहीं? इसलिए इस बात को भी इतना मजाक में नहीं उड़ाना चाहिए।
नहीं नहीं,
आठ गुनी संवेदनशीलता, तमिलनाडु लगभग बराबर का राज्य है, उनतालीस लोकसभा वहां
अच्छा चलिए, मैं मैं क्योंकि
नहीं,
है, बयालीस
क्यों
आप ये सुधांशु, आप ये कह रहे हैं कि ये आंकड़े इसलिए जैसे सुमित ने दिखाया ये इसलिए ऐसे हैं क्योंकि संवेदनशील स्थिति और लोग बता नहीं पा रहे हैं जब भी पोल हुई होगी कि उनका मूड क्या है या वो किसके हक में है, इसलिए ममता बनर्जी को इस कोलकाता के इलाके में अभी भी बड़ी कंफर्टेबल स्थिति नजर आ रही है।
यहां है, तो ऐसा भी नहीं है ना।
ये लॉजिक मेरी समझ में नहीं आ रहा है, मेरा ये कहने का पॉइंट है।
मेरे साथ ओम प्रकाश मिश्रा जी भी जुड़ गए हैं।
नहीं नहीं, ये मैं ये कह रहा हूं ना, मैंने मैंने ये कहा कि कोई भी व्यक्ति जो गैर राजनीतिक है, राजनीतिक सार्वजनिक अभिव्यक्ति से बहुत ज्यादा आज के समय में संवेदनशील होगा बंगाल में, बस मेरा ये कहना है, क्योंकि जो राजनीतिक हत्याओं की संस्कृति आज के समय में केरल और पश्चिम बंगाल दो ही जगह है।
सुधांशु जी, मैं मैं सिर्फ मैं सिर्फ इतनी सी बात कह रहा हूं सुधांशु जी कि मेरी शुभकामनाएं हैं। अभी तो अभी तो बाकी चार रीजन, तीन रीजन और बाकी हैं। ओम प्रकाश मिश्रा जी जुड़ गए हैं जो कि टीएमसी के प्रवक्ता हैं, नेता हैं। 26 से 30 सीटें मिल रही है ग्रेटर कोलकाता के इलाके में आपको, और बीजेपी 2 से 6 पे है। इस, इस रीजन में टीएमसी क्यों बेहतर कर रही है बीजेपी से? शहरी इलाका है मिश्रा जी।
आ, नहीं, मैं सहमत नहीं हूँ। इस रीजियन में नहीं, सारे पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस का बहुत ही बेहतर प्रदर्शन रहेगा। और जहाँ तक सर्वे की बात है, अभी तो आप लोग दिखाएंगे, पर मैं आपको ये बता दूं, तृणमूल कांग्रेस के फेवर में जो भी सर्वे आएगा उसका कम से कम 15 से 20 परसेंट और भी आप मिनिमम आप जोड़ लेना। मुझे नहीं पता है आपका सर्वे में क्या आ रहा है।
अच्छा,
और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो हाँ तो ठीक है, अच्छी बात है।
मुझे भी नहीं पता क्या आ रहा है। 15 मिनट रुकना पड़ेगा अभी।
ग्रेटर कोलकाता, ग्रेटर कोलकाता का जो डेफिनेशनल एस्पेक्ट है वो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। जैसे कि आपने उत्तर 24 परगना, दक्षिण 24 परगना को जोड़ा है, ये दोनों जिला, ये दोनों जिला मिला के, ये दोनों जिला मिला के चौंसठ सीट होता है खुद ही का, हावड़ा और हुगली तो और भी ज़्यादा है, तो इसलिए इससे ये समझ में नहीं आएगा।
जी।
हम लोग अच्छा कर रहे हैं, लोकसभा में भी अच्छा किया था और इस बार भी और भी ज़्यादा ही अच्छा करेंगे ऐसा समझते हैं।
जी। अभय, अभय दुबे कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता भी हैं, क्विक रिएक्शन उनका भी ले लेता हूं। अभय जी, कहां गड़बड़ हो रही है पश्चिम बंगाल में? अलायंस भी कर लिया तब भी तीसरे नंबर पे।
देखिए, इतना कम मूल्यांकित मत कीजिए। जिस प्रकार से आपने क्विक शब्द का प्रयुक्त किया उस उतना मत कीजिए। मैं सुधांशु त्रिवेदी जी ने उत्तर प्रदेश का उदाहरण दिया क्योंकि सिर्फ वो उत्तर प्रदेश के ही उदाहरण दे सकते थे। जब आ, प्रसिद्धि चरम पर थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की, तब ये पंजाब का उदाहरण नहीं दे सकते थे, झारखंड का नहीं दे सकते थे, मध्य प्रदेश का नहीं दे सकते थे, छत्तीसगढ़ का नहीं दे सकते थे, राजस्थान का नहीं दे सकते थे, बिहार का नहीं दे सकते थे, दिल्ली का नहीं दे सकते थे, ओडिशा का नहीं दे सकते थे, गुजरात किनारे पर हरियाणा में बमुश्किल सरकार बनाई, बहुमत नहीं मिला, गोवा से मणिपुर तक सरकार हथिया ली। तो साहब बड़े प्रांता फारे हैं। और एक और बात बताऊं सुमित अवस्थी जी में, देखिए लिटमस टेस्ट होता है। अभी उपचुनाव हुए हैं, इन्होंने बड़ी व्याख्या की कि हमने लोकसभा में बहुत बड़ी जीत हासिल की। अभी कलियागंज में, खड़गपुर में और पिथौरागढ़ में उपचुनाव हुए, तीनों भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह से आ रही है।
जी।
और इनका जो मुख्यमंत्री का चेहरा है दिलीप घोष, उनके विधानसभा में 20,811 वोट से भारतीय जनता पार्टी परास्त हुई है। तो ये ख्याली पुलाव ठीक है।
इसी
एक लाइन में आप सुन लीजिए पांचों राज्यों का परिणाम। पुदुच्चेरी, तमिलनाडु, केरला में सुपड़ा साफ, असम में हाफ और बंगाल में जनता इनको नहीं करेगी माफ।
चलिए, आपको भी शुभकामनाएं। चलूंगा सीधे मनोज्ञा के पास। मनोज्ञा इस वक्त कोलकाता में मौजूद हैं, जहां के हम आंकड़े दिखा रहे हैं। मनोज्ञा, ग्रेटर कोलकाता का जो इलाका है इसमें काफी अच्छा टीएमसी कर रही है शहरी इलाके में, आप तो वहां हैं जमीन पे, क्या ऐसी इसकी वजह क्या है बीजेपी शहरी इलाकों में इनरोड्स नहीं बना पाई?
Urban vote bank, rural vote bank Bengal में हमेशा दो फॉर्मूले पे चलती है बंगाल की सरकार। इस बार भी देखा जाएगा कि जहां एक और अर्बन वोट बैंक है वहां पर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का काम हो या बाकी सारी बातें हो, वो बहुत ज्यादा उनके फेवर में रहा है, जो पॉलिसीज भी रही हैं। वहीं रूरल बंगाल में भी जैसे कन्याश्री और बाकी सारी स्कीम्स जो दीदी ने लगातार लॉन्च की हैं उसका फायदा होता दिख रहा है। लेकिन जनता से ही पूछ लेते हैं कि आखिरकार वो यहाँ पर बैठी हैं, हमारा सर्वे देख रहे हैं अभी लाइव टीवी पर, क्या कहेंगे ये सर्वे देखकर? करीब 20 से 30 सीटें आ रही हैं।
आपके टीवी के सर्वे से ये पता चल गया है कि दीदी जन्म से लेकर मृत्यु तक जो प्रकल्प दीदी ने हम लोग को दे रहे हैं, इसका सीधे फायदे टीएमसी पार्टी को मिलना है और हम लोग को भी मिल रही है, उनके प्रकल्प का फायदा हम लोग को भी मिल रही है।
क्या कहेंगे आप यहाँ पर?
हम्म, सही है, जो दीदी काम की है इतने सालों में, तो आपके टीवी के चैनल से लग रहा है कि इस बार भी दीदी का सरकार आने वाला है।
सरकार आने वाली है। जो सर्वे बता रहे हैं ये ग्रेटर कोलकाता के हैं, उन इलाकों के हैं जो अर्बन वोट बैंक है, क्या कहेंगे इसको?
जी, एक ही बात है कि जो काम किया है उसको तो वोट मिलेगा ही। और अभी एक भाई साहब बता के जा रहे थे कि मैंने पैदा लेने के बाद मरने तक का प्रकल्प ममता बनर्जी।
आरोप लगते रहे, भ्रष्टाचार की जगह रोजगार के मुद्दे आते हैं सर्वे में, जो लोग होते हैं वो उल्टा ही जवाब आता है, चिल्लाती है पार्टियां कोई और सब्जेक्ट पर, राम दुर्गा, वोट जा रहा है बेरोजगारी को।
देखिए, इलेक्शन के टाइम में बहुत कोई बहुत बात बोलता है और बंगाल के आम जनता ममता बनर्जी के जितने सुविधाएं प्रकल्प है, आम जनता हर सुविधा के उपभोग किए हैं। खाली बोलने से नहीं होंगे, जो आम जनता जानते हैं कि ममता बनर्जी गरीबों गरीबों के लिए जो जो काम की है, गरीबों आज उसके हर उप माने उसको भोग कर रहे हैं।
मैं नरेंद्र मोदी से पूछना चाहता हूं कि आज जो गैस का और पेट्रोल का दाम बढ़ा हुआ है, इनका वो जवाब दें।
देखिए, जीडीपी जो अभी हमारे कुछ ही देर पहले लोग कह रहे थे कि गैस, डीजल, पेट्रोल, जीडीपी का फुल फॉर्म नया बन गया है, क्या कहेंगे आप इस सर्वे को देख?
जीडीपी का जीडीपी का फुल फॉर्म तो एक अभी गैस, डीजल, पेट्रोल हो गया है। 2014 में जब एक बैरल एक बैरल पेट्रोलियम का दाम था 64 डॉलर्स, जितना मेरा
सर्वे देखकर क्या कहेंगे? और इस बार जो मुद्दे हैं क्या वो भटक रहे हैं बाकी सब चीजों में, लोग किसी और मुद्दे पे बात करना चाहते हैं?
Actually development versus religious difference differentiation का जो इलेक्शन है।
जी,
देखिए, चुनाव बड़ा इस बार इंटरेस्टिंग होगा, न सिर्फ दिलचस्प होगा बल्कि इस बार आठ चरणों में होगा। बंगाल के इतिहास में पहली बार आठ चरणों में तो होगा, आरोप प्रत्यारोप के दौर होंगे और उसके साथ साथ एक आर पार की लड़ाई। लौटते हैं स्टूडियो सुमित अवस्थी के पास।
आरोप आरोप प्रत्यारोप के दौर तक हो तब तक तो ठीक है मनोज्ञा, वहां तो हिंसा हो जाती है, वहां तो पत्थर चलते हैं, वहां तो लोगों की मारपिटाई होती है और क्या क्या चीजें तोड़ दी जाती हैं, जला दी जाती हैं, ये सबसे अधिक चिंता की बात है। पश्चिम बंगाल के चुनाव बहुत ज्यादा हिंसक रूप ले चुके हैं।